नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। इग्नू परीक्षा को लेकर सबसे बड़ी अपडेट, सबसे लेटेस्ट अपडेट के साथ फिर से हम आप सभी के पास हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, सबसे ज़्यादा सवाल जो उठ रहे थे इग्नू के वाले विद्यार्थियों के जो परीक्षा का जो मोड होने वाले हैं, इस बार किस टाइप का मोड होंगे, परीक्षा में किस प्रकार से हमें देने पड़ेंगे, पूरी खबर दिखाएंगे, पूरी अपडेट दिखाएंगे। बशर्ते वीडियो को कंप्लीट रूप से ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों आपको बता दें, यदि हमारा वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना कभी भी ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो सबसे पहले बता दें दोस्तों, इग्नू का जो परीक्षा है वो किस मोड में होगा, ऑफलाइन मोड में होगा, ऑफ ऑनलाइन मोड में होगा, ऑफलाइन मोड में होगा, एमसीक्यू टाइप में होगा या ओबीए मोड में होगा। तो यहाँ पर सारे को चार सवाल है दोस्तों। यहाँ पर पहला टाइप, दूसरा टाइप, तीसरा टाइप एंड चौथा टाइप। आप सभी नीचे कमेंट लिखिए दोस्तों, आपको किस टाइप का जो है एग्जामिनेशन देना पसंद करते। अगर आपसे इग्नू अगर पूछा जाए कि बताइए सभी विद्यार्थी कि आप किस प्रकार से परीक्षा देना पसंद करेंगे, ऑनलाइन मोड में, ऑफलाइन मोड में, एमसीक्यू टाइप में या ओबीए मोड में। अब इन सारे जो है कि क्या क्या होते हैं उसके विषय में यहाँ पर बात करते हैं कि किस किस टाइप से परीक्षा होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों ओबीए मोड, ये open book exam. Open book exam किस प्रकार का एग्जाम होता है उसके विषय में समझिए। ओपन बुक एग्जाम यह होता है कि यह परीक्षा घर बैठे ही आपको घर में से बैठना होगा और आप अपना किताब खोलिए, कॉपी खोलिए, जो चीज़ खोलना है खोलिए, किसी से पूछना है पूछिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ओपन नाम ही है ओपन बुक एग्जाम, किताब खोल के लिखने वाला परीक्षा, किताब खोल के लिखने वाला परीक्षा, इसी को कहते हैं ओपन बुक एग्जाम। तो यदि आप किताब खोल कर लिखने वाला परीक्षा देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट लिखिए कि ओबीए मोड में परीक्षा होना चाहिए। तो ये हुआ ओबीए मोड का। अब एम एमसीक्यू टाइप का मतलब क्या होता है? एमसीक्यू टाइप का मतलब होता है दोस्तों multi choice question, multi choice question यानी कि एक क्वेश्चन के भीतर चार ऑप्शंस दिया जाएगा, उसी चारों ऑप्शंस में से जो सही आंसर होगा उसी का चुनाव करना है, इसी को कहते हैं एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन। अब यहाँ पर बात रहती है ऑफलाइन मोड। ऑफलाइन मोड का परीक्षा जो होता है वो किस प्रकार का परीक्षा कहलाता है। ऑफलाइन मोड का मतलब होता है जिस प्रकार से आप थ्योरिटिकल परीक्षा आप देते हैं, जिस प्रकार से आप थ्योरिटिकल परीक्षा देते हैं उसी को कहते हैं ऑफलाइन मोड का परीक्षा। जो ऑलरेडी आप पहले ईयर से आप देते आ रहे हैं उसी को हम लोग ऑफलाइन परीक्षा कहते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन परीक्षा, अब ऑनलाइन परीक्षा किस प्रकार से परीक्षा होता है।
दोस्तों ऑनलाइन परीक्षा जो होता है वो दोनों परीक्षा को मिलाकर दिया जाता है, यानी कि दोस्तों ओबीए या एमसीक्यू टाइप कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है दोस्तों, एमसीक्यू टाइप हो या ओबीए, एमसीक्यू टाइप को भी ऑनलाइन मोड में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी जो भी क्वेश्चन आएगा वो कंप्यूटर पर आपको देखने के लिए मिलेगा, और लेकिन उसमें जो ऑप्शंस रहेगा वो एमसीक्यू टाइप में रहेगा, यानी ऑप्शंस वाला रहेगा। और ओबीए मोड का भी एग्जामिनेशन ऑनलाइन मोड में ही कहलाता है। लेकिन ऑफलाइन मोड दोस्तों दो प्रकार का परीक्षा होगा, पहला एमसीक्यू टाइप में वो होगा ऑफलाइन में, और एक थ्योरेटिकल पेपर होगा वो भी ऑफलाइन मोड में होता है। तो ऑफलाइन भी मोड आप समझ चुके, ऑनलाइन मोड भी समझ चुके, एमसीक्यू टाइप का भी परीक्षा समझ चुके, ओबीए टाइप का भी परीक्षा समझ चुके। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल है कि इग्नू कौन सा मोड को अपना रहे हैं, ये इस चीज़ के बारे में आप जानिए। तो इग्नू जो अपना रहे हैं दोस्तों ऑफलाइन, आप सभी का जो परीक्षा है वो ऑफलाइन मोड में होगा, वो भी एमसीक्यू टाइप में परीक्षा दिया जाएगा और थ्योरेटिकल भी दिया जाएगा। दो टाइप का यहाँ पर रखा जा रहा है। इग्नू ने पहले ही अपने जो है वेबसाइट पर अनाउंसमेंट कर दिया गया, हमने भी इसके बारे में वीडियो अपलोड किए थे ऑफिशियली नोटिस के साथ। यदि आपने वो नोटिस नहीं देखे होंगे तो वीडियो प्लेलिस्ट में जाएँ, वीडियो प्लेलिस्ट में जाने के बाद वहां पर आप देख सकते हैं कि इग्नू किस टाइप का परीक्षा लिए, इसके अनाउंसमेंट इग्नू ने कर दिए गए। तो आई होप दोस्तों आप सभी समझ पाए कि इग्नू जो है ऑफलाइन मोड में परीक्षा लेने वाली है, थ्योरेटिकल भी लेगी यानी सब्जेक्टिव टाइप का और एमसीक्यू टाइप का, दोनों टाइप का आपका क्वेश्चन होने वाले। ना ही ओबीए मोड में होगा ना ही ऑनलाइन मोड में आपका परीक्षा होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको इग्नू पूछा जाए कि किस मोड में परीक्षा आप दीजिएगा, अपना जवाब हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। यदि आपको इग्नू से रिलेटेड पल पल खबर जानना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना कभी भी ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।